नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर किसान भाईयों आज मैं एक ऐसा तरीका लेके आया हूँ जो अगर आज माते हो तो आपके खेद में नील गाई दुबारा लोट कर नहीं आएगी और आपकी फसल को कभी नहीं खाएगी किसान भाईयों नील गाई हमारी फसल को खा जाती है जैसा कि आप देख रहे हैं यह हमारे गेवं की फसल है नील गाई इसको पूरी तरह से खा चुकी है अगर नील गाई फसल को एक बार खा जाए तो क्या होता है कि नील केवं की फसल में वापिस से पुटान नहीं होता है और केवं की फसल खराब हो जाती है और उतना उत्पादन नहीं दे पाती तो मैं एक एसी तरकी बताने वाला हूँ इस वीडियो में जो आप आज माते हो तो आज के बाद नील गाई आपके खेद में कभी नहीं आएगी तो आप हमारे वीडियो को सुरू से लेके अन तक बिल्कुल ध्यान से देखना वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर करना और इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो निचे लाल अक्सरों में सब्सक्राइब का बटन दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए किसान भाईयो नील गाई क्या करती हैं कि कभी भी हम दिन रात तो खेट की रखवाली नहीं कर सकते नील गाई कभी भी आज चाती हैं और हमारी फसल को खा जाती हैं देखे हमारे काफी ज़्यदा नुक्सान कर दिया है नील गाई ने पूरा का पूरा केट हमारी गेंगों की फसल को बर्बाद कर चुकी हैं आप देख सकते हैं तो मैं आज एक इसी तरकीव लाया हूँ जो हम आज हम अपनाने वाले देख सकते हैं पूरे गेंगों की फसल को बर्बाद कर दिया हैं से पहले क्या करना है आपको बाजार से या दवाई लानी है इसका नाम है इंसेक्टो फिनाइल आप इसको फिनाइल भी बोल सकते हैं या 500 ml की सीसी आती हैं और इसकी आप MRP देख सकते हैं 60 रुपे जो आपको 50 रुपे में आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है इसमें आता क्या है इसमें विबिन परकार के कीट समिल होते हैं कीटों का मरत सरीर से इसको बनाया जाता है जो की कापी बदबु करता है आप इसको देशी बासा में कीडों का तेल भी बोल सकते हैं इसमें विबिन परकार के कीट भी रहते हैं जो बदबु कापी करते हैं आ आपको लखडियां काटके लाने हैं और उस पर अच्छी तरह से कपड़ा बाहनना है आप अपने खेत के हिसाब से लखडियां कम We ended क्सक्न आप उससे पर दोय डालने कि इस पर कार आप उस सरह ड़ें डाल सकते हैं कि की और इसको अपको आपके नील ग़ै आ लंगाई हैँ अधिक यहां पर आपको रॉब देना है इस पर कार लगा einfach बांद कर उसके इस पर दवई डालेंगे तो दवई बद्बू करेगी और नील गाई आपके खेत में नहीं आएगी या इतनी ज़्यादा बद्बू करता है कि आपके हाथ पर भी गिर जाती है तो हाथ से 2-3 दिन तक बद्बू आने लगती है बद्बू इतनी खतरनाग आती है कि आप हाथ क कहीं बार दो लेते हैं उसके बाद भी बद्बू नहीं जाती है इस परकार आप लकडी पर कपड़ा प्लेट करें दवई डाल सकते हैं आपको दवई 2-3-2-3 दिल में डालना है क्योंकि तीन दिन में बद्बू कम हो जाती है और नील गाई आने का खतरा रहता है हमने आप देख सकते हैं यह पर एक लगडी रोप रखी जांपर हमारे खेत में नील गाई आते हैं उस पर द्वई डाल दिएं और हम आगे चलके आपको बताते हैं थोड़ी दूर पर इदर भी हमारें की फसल को नील गाई ने खार रका हैं तो हमने यहां पर एक लगडी रोपी है और उस पे दवेड आल दी हैं इससे क्या होगा निलगाई हमारे गयों की पसल में नहीं आएगी और हम अपनी गयों की पसल को निलगाई के प्रकोप से बचा सकते हैं तो मैंने तो यह तरकीब अपना लिए किसान भाईयों अगर आपको भी अच्छी लगी हैं मात्र 50 रुपे में आप अपने खेल से नील गाई को असानी से बगा सकते हैं तो आप यह तरकीब अपना कर निलगाई को अपने खेल से बगा कर अपनी फ़सल को बचा सकते हैं वीडियो अच्छा लगो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अधिक से अधिक किसान भाईयों के पास सेयर करें ताकि वो भी एसी तरकीब अपना कर अपनी फजल को ये लगाई के प्रकुप से बचा सके और आगे भी आप एसी जानकर्या पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद